जमीन की फर्जी खरीदी बिक्री पर रोक लगाने नया सिस्टम लागू किया गया है, जिसके जरिए जमीन के रिकॉर्ड अपलोड करते ही एक क्लिक में जमीन संबंधित पूरी जानकारियां मिल सकेगी।
राजस्व महकमे में पारदर्शिता बढ़ाने के उद्देश्य से राज्य शासन ने नया एनजीडीआरएस सिस्टम चालू कर दिया है। इसके साथ ही जमीन की फर्जी खरीदी बिक्री पर अंकुश लगाने 23 जनवरी से नया सिस्टम लागू भी किया गया है। इसके जरिए जमीन के रिकॉर्ड अपलोड करने के बाद सिर्फ एक क्लिक के जरिए जमीन की पूरी जानकारियां हासिल हो पाएगी। बता दें कि durg में 23 जनवरी से इस सिस्टम को ट्रायल के तौर पर चालू कर दिया गया, जिसमें durg, धमधा और पाटन तीनों जगह पर रजिस्ट्री कार्यालय हैं। durg में एस आर वन, टू और थ्री है। इसमें से durg के एस आर वन और धमधा में इसे शुरू भी किया जाएगा। शुरुआत इन दोनों जगह से की जाएगी। इसके बाद यहां की सफलता के बाद पाटन में भी इसे चालू कर दिया जाएगा। बता दें कि अधिकारियों ने बताया है कि इस सिस्टम को durg के पहले रायपुर, धमतरी, अभनपुर, महासमुंद के रजिस्ट्री कार्यालय में शुरू किया जा चुका है। इस संबंध में durg कलेक्टर ऋचा प्रकाश चौधरी ने इस तरह की जानकारी मीडिया को दी है।
ये कार्यक्रम है जिसमें नेशनल जेनेरिक रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम शुरू किया गया है। जिले में तेईस तारीख से इसकी शुरुआत हो गई है। सामान्यतः रजिस्ट्री कार्यालयों में आम जनता को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है, बहुत सारे दफ्तरों के साथ कोऑर्डिनेट करके उनको कराना पड़ता है। उसी प्रक्रिया के सरलीकरण के तहत इसमें ऐप लॉन्च किया गया है। इसको लेकर के हमने अपने जितने भी रजिस्ट्रीकरण कार्यालय हैं उनके कर्मचारियों को ट्रेनिंग भी दे दी गई है और शासन के द्वारा भी इसकी लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। हमें पूरी उम्मीद है कि आम जन को अभी रजिस्ट्रीकरण के जो ऑफिसेज हैं उसमें किसी प्रकार की समस्या इसमें नहीं आएगी और बहुत ही सुगमता से, सरलता से और न्यूनतम समय में उनके जो भी दस्तावेज हैं उनकी रजिस्ट्री की प्रक्रिया पूर्ण होगी।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.